ये कपल जंगल में जाकर इंजॉय कर रहा होता है तभी वहां लड़की का मास्क पहने एक आदमी आता है और लड़के पर वार करता है ये देख लड़की डर जाती है और उस आदमी के पेट में एक रोट गुसा कर उसे घायल कर देती है और वहां से भागने लगती है लेकिन जंगल में ट्राकिंग के लिए आने वाले लोगों का शिकार करते हैं लेकिन कल रात हुए अटैक में ये मास्क मैन भी घायल हो गया था और अब ज़्यादा खुन भेने की वज़़ से अगले दिन इस मास्क मैन की भी डेथ हो जाती है अब मास्कمن के परिवार में सबी महिलाए थी इसलिए अब उन्हें एक आदमी की तलाश थी जो उनके लिए शिकार कर सके तबी जंगल में एक और कापल ट्राकिंग के लिए आता है ये महिलाएं मिलकर इन्हें पकड़ लेती है और अपने घर ले जाकर इस आदमी को वही मास्क पहना देती है मास्क लगाते ही आदमी बेहोश हो जाता है अगले दिन जब वो उटता है तो वो अपना मास्क निकालने की कोशिश करता है पर वो नहीं निकलता क्योंकि ये मास्क उसे आख से गरम कर लगाया गया था जो अब उसके चहरे से पूरी तरह छिपक चुका है अब ये महिलाय आती है और अपनी बात मनवाने के लिए उसके साथ इंटिमेट होती है अब अगली सुबह जब ये उटता है तो यहां से भाग जाता है और अपनी गर्ल्फरेंड को देखने वहीं जाता है जहां उसने टेंट लगाया था लेकिन सिवाय टेंट और कुछ बरतन के उसे वहां कुछ नहीं मिलता अब वो निराश होकर रोड पर आ जाता है और वहां से गुजरने वाली एक कार को रोगता है और उसमें बैठे आदमी का शिकार कर इन महिलाओं के पास लाता है इस बात से खुश होकर वो महिलाओं इसके साथ फिर से इंटिमेट होती है अब जब ही ये इनके लिए शिकार करके लाता था ये महिलाओं इसके साथ इंटिमेट होती थी अब समय गुजरता है और ये इनके साथ मिल चुलके रहने लगता है इसलिए एक दिन ये महिलाए इस आत्मी को उसकी girlfriend से मिलवाते हैं जिसे इन महिलाओं ने बंदी बना कर रखा था ये आत्मी उसे देख खुश तो होता है पर अब वो इन महिलाओं के चक्कर में इतना बदल चुका था कि उनके कहने पर वो इसकी गर्दन तक उड़ा देता है और घर जाकर सब मिल जुलकर मजे से उसका मास खाते है और इसके साथ ये मूवी यहीं एंड हो जाती है लाइक, शेर और सबस्क्राइब फॉर मूर